हेलो फ्रेंट्स नमस्कार स्वागा देसे नए वीडियों बात करेंगे बिहार LRC में अमीन की जो वेकेंसी निकालेगी है 8244 पदोपे उसका फॉर्म कैसे फील करेंगे बात करेंगे मैंने इसके उपर वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है बट काफी लोगा यह कमेंट है कि आप इस पेसल जो है अमीन के जो वेकेंसी निकालेगी है न 8244 उसके लिए फॉर्म करके बताईए क्योंकि उसमें काफी ज्यादा दिकत हो रही इसका मैंने लिंक डारेक्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है फॉर्म भरने से पढ़े आप एक बार नोटिफिकेशन को यहां पर पढ़ सकते हैं यहां पर आपका डिप्लोमा बोला गया है सिविल में अगर आप डिप्लोमा किये हैं सिविल में तो सगलग डिफाइंड किया गया है किसी को 40 वर्स किसी को 37 वर्स और आप दूसरे राजी के भी हैं तो भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं आई जानते हैं कैसे आपको फॉर्म को भरना है तो सबसे फ़ले इस वेबसाइट पर आ जाना है यहां पे आने के बास से आपको कुछ करेंगे special server I mean अपना नाम लिखेंगे अपने father's name लिखेंगे यहां पर data of birth आपको लिखनी है यहां पर email लिखना है यहां पर अपना mobile लिखना है ध्यान रहे जब email लिखेंगे और यहां पर get otp पे click करेंगे तो आपके उस email ID पे otp जाएगा कभी कभी क्या और आप लोग को otp नहीं मिल रहा है तो उस case में आपको जो है अपना spam junk या all जो होता है यहां पर बिहार है तो बिहार चूच करेंगे तो बिहार के according यहां पर देखिए general ebcbc cst ews किस category से हैं आप अपने category को यहां पर चूच करेंगे इसके वासे आप से पूछ रहा है home district आप अपना किस जिला से बिलॉंग करते हैं इसकी जनकारी आपको चूच करनी है और यह वाला जो option है home वाला यह हट जाएगा यहां पर आपको राजे चूच करने का option है कि अपना राजे का जनकारी बता यह तो यहां पर इस तरह से बता देंगे ठीक है अब यहां पर पूछ रहा है कि physically handicapped हैं तो yes करेंगे उसके बस यहां पर word of freedom fighter अगर आप freedom fighter के word है तो yes करिए वरना no करिए gender यहां बतानी है यहां पर आपको अपना नाम लिखना है अधार कार्ड के according आपका नाम जो है spelling वह लिखेंगे तो एक चीज़ ध्यान रखेंगे आपके अधार कार्ड आपके metric according जो है अच्छे से match करना चाहिए date of birth आपका नाम के spelling father name सब चीज उसको से year आपका बड़े यहां लिखेंगे year के वल लिखना है date और मन्त लिखेंगे यहां पर अधार नामर लिखेंगे और validate अधार from server पर क्लिक करेंगे तो अधार का जो data से verify हो जागा server से कि यहां आपने सई से भरा हुआ है इसके मैं से capture code को यहां भरेंगे इसको agree करेंगे और register व ID note करने के बाद से यहां पे आपको link मिलता है कि आप इसपे क्लिक करें अपना password reset करने के लिए तो आपको इसफे क्लिक करनी है अगले step में आपको एक password यहां पे बनानी है create करनी है जैसे आ पसवर्ड रखना चाहते हैं उस तरह का password यहां पर रख सकते हैं और यहां पर इस capture code को आपको भरनी है, जो भी आपका capture code यहाँ पे दीख रहा है, उसके बसे set password पे आपको click करना है, password का format बोला गया, यहाँ पे देखिए, 8 से 10 character के बीच होनी चाहिए, a से z यूज कर सकते हैं, small भी यूज कर सकते हैं, कि special character भी यूज कर सकते हैं, जिसे माल लिजए आपका suppose नाम राजू है, तो ragu add.123, ऐसे करके आप password अपना बना सकते हैं, चले हम करते हैं, set password पे click, जिसे password पे set करेंगे, आपका फिर से mobile नमर पे OTP जाएगा, और OTP को यहाँ पे जो है, दुबारा से लिखेंगे, और save करेंगे, OTP verify करते हैं, आपका password जो है, set हो जाता है, अब आपको दुबारा से यहाँ पे login करनी होती है, तो username यहाँ पे लिखेंगे, जो आपको मिला, password जो आप बनाये थे, वो लिखेंगे, इस capture code को यहाँ नीचे लिखेंगे, और login करेंगे, जैसे friends से आप यहाँ पे login करेंगे, आपका dashboard यहाँ पे खुल लाएगा, अब आपको यहाँ पे देखिए, काफी सारे steps आपको करने को मिलेंगे, तो इन सभी steps को आपको fulfill करना है, भरना है, तो यहाँ पे आपको click करना है, personal details वाले option पे, इस पे आप जैसे click करेंगे, आपकी personal जनकारी यहाँ पे पूछी जाएगी, तो यहाँ पे आपको देखिए, mother's name पूछेगा, फिर आपका married है कि unmarried है, इसके बाद यहाँ पे आप आपको अपना जो है, nationality already chosen है, फिर आपको नीचे आनी है, अब यहाँ पे आपको जो है, अपना correspondence address को feel करेंगे, यहाँ पे pin code लिखेंगे, अगर आपका permanent address सेम सेम है, तो इसको tick करेंगे, सेम सेम copy हो जाएगा, इसके विससे यहाँ पे आपको blood group बतानी है, कि आपका कौन स application marks, body में एक पहाचान आपको बतानी है, जो भी आपके, जैसे तील का निसान, कटा के निसान, जो भी हो, pen number है, तो लिखिये pen number नहीं से छोड़ सकते है, mandatory नहीं है, UN number, EPF number है, तो लिखिये वरना इसे आप छोड़ दीजिए, इसको सेब करेंगे, और go to home पे click करेंगे, एक एक इस tip को समझ यह, सबसे पहले, आपको metric का board का नाम लिखना है, फिर यहां पर institute या college का नाम लिखना है, जहां से अपने metric पास कर रहा है, आपका जो metric जहां से पास कर रहा है, वो government है कि private है, इसको चूच करेंगे, आप किस district से metric पास किये है, पहले तो राज यहां यह अपना district चूच करेंगे, a specialization यहां पर disable है, subject बताएंगे, कौन कौन से भी से आपने metric में पढ़ा है, तो हींदी, math, science, social science, इस तरह से आप जो है, अच्छे से feel करेंगे, बारी-बारी से कौमा दे दे कर आप जो है feel करेंगे, ठीक है ना, तो यह आप अच्छे से feel कर ली यहां पर आपको बतानी है, जिसे 350 मिला, अब जिसे यहां पर हटेंगे, तो यहां पर percentage automatic जो है, आज आएगा, अब ध्यान देनी है, काफी लोग यह बोलेंगे, कि मेरा CGPA है, या और भी grading system वाला है, तो हम कैसे भरेंगे, तो देखेंगे, इसके लिए friends, आपको जो है, CGPA या जो भी grading system है, उनको जो है, कनवर्ट करना होगा है, आपर साफ साफ लिखा गया है, disclaimer में, CGPA, GPA या SGPA score, you must convert into total marks, and marks obtained as a per regulation, जो भी आपके rules है, कनवर्ट करने का marks को, CGPA को marks में कनवर्ट करने का, उसी rule के according, आप जो है, अपने CGPA को या grading को, जो है, marks में कनवर्ट करेंगे, और सबका होता है rule, अगर आपको नहीं पता है, तो आप अपने सर से पूछेंगे, अपने school वालों से पूछेंगे, कैसे convert करते हैं, किसी teacher से, जो जानता हो, तो आप पूछेंगा, easily वो बता देंगे, या आपके, जो CBSC होता है, CBSC के back side में, तो वहाँ पर formula दिया रहता है, माक सीट के back side में, उरिजन माक सीट आपके पास होगा ना, तो उसके back side में देखेंगे, तो वहाँ पर mention रहता है, कि कैसे जो है, आप marks को, grade को, या CGPA को, marks में convert कर सकते हैं, तो इस तरह से आपको लिखना है, फिर intermediate अगर आपने पढ़ा है, तो intermediate जनकारी भरिए, अगर आप क्योंकि ये vacancy देखें, डिप्लोमा वेस पे हैं, तो डिप्लोमा तक कि आपको जनकारी यहाँ पर add करना mandatory है, metric add कर दिए, डिप्लोमा एड कर सकते हैं, अगर आप internet पढ़ें, तो इप्लोमा वाली आपको जनकारी यहाँ पर भरनी है, तो डिप्लोमा आप किस university या board से पढ हाई किया हुआ है, फिर वो college private है, या government है, इसके वसे किस राजी से आपने जो है, वो course किया हुआ है, वो राजी यहाँ पर आप जो है, क्या करेंगे, चूच करेंगे, और किस district से जो है आप वो, मतलब डिप्लोमा जो है, civil में मांग रहा है, अमीन की vacancy में, वो आपको बत मानी है, इसके वसे कितना मास्क था, तो मालनीजी सपोज एक हाजार का था, और आपको मिला मालनीजी 820, इस तरह से आप 1000 और यहाँ पे 820 लिखेंगे, अगर इसमें भी आपका grading system है, इसको marks में convert करेंगे, तो आपको यहाँ पे लिखना होगा marks में convert करके, इसके बाद को add करेंगे, जितना आप qualification को add करेंगे, उतना आपको ज्यादा chance है selection होने का, नहीं पढ़े हैं, तो कोई बात नहीं, पढ़े हैं, ज्यादा इसके आगे भी higher qualification की है, तो सब को बारी-बारी से add करेंगे, उससे क्या होगा न, यहाँ पे आपको save करने पे total points बनेंगे, भले आप clerk वाले post पे apply कर रहे हैं, या और जो भी, और दो-तीन तरह की vacancy निकली हुए इसमे, तो सब में, जो है maximum जहां तक पढ़ाईगे, और सब को add कर दीजिए, बारी-बारी से, इससे क्या होगा न, यहाँ पे total education point आपके बन जाएंगे, और आपका selection होने का chance ज्यादा, क्य qualification add करने के बाद से देखिए, ग्रीन हो चुका है, अब आपको semester details पे click करनी है, तो semester क्या करना है, आपको add करना है, तो बारी-बारी से जितने semester आपने पढ़ाई किया हुआ है, उस सब को आप यहाँ पर add करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे आपको choose करना है diploma, क्योंकि वेकिश इसी diploma based पे है, यह जो मैं form भर के बता रहा हु, अमीन वला, तो diploma choose करेंगे, semester यहाँ पर करेंगे, चूच करेंगे first, पहला आपको semester ज़रूर मिला होगा है, तो तीन साल जो diploma है, उसमें आपको 6 certificate मिला होगे, तो पहले first year, फिर second year, फिर third year, ऐसे करके 6 semester, 6 semester को आप यहाँ पर बारी-बारी से add करेंगे, आपको कितना marks यहाँ पे उस वले semester में मिला हुआ है, यहाँ पे आपको क्या करना है, बतानी है, obtained कितना हुआ है, percentage यहाँ पे, automatic जो है, आजाएगा, और उसके बस यहाँ पे add more पे click करेंगे, इसके बाद यहाँ पे again diploma ही choose करेंगे, और यहाँ प आप marks sheet पढ़ेंगे तो आपको पूरी जनकारी उसमें मिल जाती है, उसका certificate number, mark sheet के उपर में ही certificate number लिखा राता है, कोई भी उपर number होगा, आप यहाँ पे feel कर सकते हैं, कोई दिकत नहीं होगा, total marks कितना मिला है second semester में, कितना आपको था, कितना मिला है, और percentage automatic आजाएगा, फ साफी लोग यह बोलेंगे, कि जो educational वाले में पूछ रहा था, mark sheet की जनकारी, percentage, यहाँ वाले section में, मैं एक बर जाके दिखाएता हूँ, इसमें हम कैसे भरेंगे, तो दिखेंगे friends, इसमें क्या होता है, कि आपका एक last year में, आपका मिलता है, सभी semester को combine करके, एक score निकाला ज सब में semester wise, जो है, details लिखी रहती है, तो उसको सब का मिला के, जो percentage निकलता है, वही आपका पता चलता है, कि आपको diploma में इतना percent, जो है, pass out, इतना percentage से, तो उसी के base यहाँ पे आपको भरनी है, और जो इसके पहले मैंने बताया, semester wise जनकारी, वो आपको semester wise जनकारी भरनी है, तो ध्यान रहे, अच्छे से भरिएगा नहीं, तो form reject हो जाएगा, क्योंकि इसमें exam होगा नहीं, आपके जो qualification भरेंगे उसी के base पे selection होने वाला है, बार बार मैं आपको यह चीज बता रहा हूं, ताकि आपको सही से समझ भाए, तो यह चीज आप दोनों को अच्छे से add कर अपको फोटो वाले पर आजाना है, फोटो वाले पर आपको अपना फोटो ग्राफ, सिंगनेचर, हिंदी सिंगनेचर उसके बास यहां पर upload करेंगे, यहां पर देखिए आपको फोटो ग्राफ का 200 बाई 230 पिक्सल का होनी चाहिए, इसली अप्लोड हो जाएगा, पचास के section आजाना है, documents में आपको क्या क्या अप्लोड करनी है, इसकी जनकारी यहां पर अरड़ी दिया हुआ है, जो जो star marks लगा हुआ है, वो सब आपको upload करना mandatory है, और यहां पर देखिए, आपको बोला गए 400 kb से जो है, कम होनी चाहिए, और यहां पर PDF में होनी चाहिए, black and white में आपको scan करके upload करनी है, यहां पर instruction के according जरूर आप form को apply करेगा, वरना form reject होने का chance है, तो आप इस instruction में form को apply करेंगे, file size 400 के भी से कम, और black and white में, यहां पर 10 वी class का certificate आपको upload करनी है, अगर माल लिजिए, आपका किवल mark sheet है, certificate नहीं है, तो आप यहां पर certificate में mark sheet को ही upload कर सकत बच्चों का क्या होता है, कि अवल mark sheet उसका सब कुछ होता है, certificate भी होता है, और उसका mark sheet होता है, तो उस case में वो दोनों जगहा पे जो है, same चीज अप्लोड कर सकता है, लेकिन बिहार बोड में क्या है, certificate अलग होता है, तो उन लोगों को जो है, अलग अप्लोड करना है, अ इसको से diploma आप किये हैं तो diploma का degree certificate आपको मिला होगा diploma जो होता है उसका एक certificate मिला होगा उसका certificate नमबर यहां पर आपको mention करेंगे उसको scan करके यहां पर upload करेंगे इसके बास से यहां पर marks it all semester 6 semester होंगे आपके diploma में civil में तो उस 6 semester को जो है scan करके एक pdf बना लेंगे merge कर लेंगे एक साथ और उसको यहां पर scan करके upload कर देंगे ठीक है इसके बस यहां पर आपको scst और अगर आप जो है obc से आते हैं bc ebc ews तो आप अपना जो है जाती certificate यहां पर upload करेंगे और उसका certificate number यहां पर आपको लिखेंगे यहां पर आपको निवास प्रमापत्र आपको upload करनी है और उसका certificate number यहां पर आपको लिखना है और अगर आप other states से है तो आपको निवास वाला नहीं मागेगा जाती वाला भी साहे नहीं मागें एक बार आप ट्राइ करेगा और यहां पर आपको जो अप्लोड करनी है सब को black and white में अच्छे से अप्लोड करनी है यहां पर सभी फाइल को एक साथ चूच कर लेंगे certificate नमर को अच्छे लेंगे उसके अप्लोड करेंगे तो सब चीइज अप्लोड किया यहां देख भी सकते हैं अगर किसीको रिमूब करना है तो और आपigon करेंगे यहां ​​ पे यहां पर दोवाले पैसला है कुलीक करेंगे ृٹ könnte अगर सब छी रहा उसके बाद यहां पर करेंगे और OTP को verify करने का option आएगा यहां देखे final पे click करेंगे OTP लिखेंगे और यहां पे save करेंगे तो आपका form final submit हो जाएगा इसके वास आपको कुछ नहीं करना है print out निकालके अपने पास hardgown भी रख लेनी है ठीक है तो इस तरह से फिंट्स आपको जो है form को apply करना है बिहार में जो L नियोजन रखा जाएगा आपको जो है 31 मार्ट 24 तक के लिए आ यहां पर रखा जाएगा नियोजन पे चैनल पर करें मैंने बताया metric और डिप्लोवर जो आपके प्रतिसात है उसके based आपका यहां पर मेधासुची बनेगा आपका selection होगा उमीद करता हूं friends आपको जनकारी स समझ माया होगा मन में कोई भी doubts है comment है तो comment box में पूछेगा मिलते हैं किसी नए वीडियो को साथ हमें दीज़े जायत और देखते लिए डियर सल्पिंग फॉरेवर थैंक यू फॉर वाचिंग चाहिन